प्यारे बच्चों नमस्ते। अभी हमें मैडम एक मिली, वो कह रही थी सर परसों एक अंकल जी थोड़ा सा बहुत ज़्यादा नाराज़ से हो गए मेरे ऊपर, गोलगप्पा खा रहे थे वहाँ पर इनके साथ। तो मैंने कहा मैडम आपको पता नहीं है क्यों नाराज़ हुए, अभी मैं बताता हूँ। pressure का बारे में सुना बेटा? pressure, pressure क्या होता है? pressure होता है फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स अपॉन एरिया में यानी जितना भी ज़्यादा एरिया होगा उतना pressure क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, because pressure is inversely proportional to area. और जितना एरिया कम होगा उतना ही pressure बढ़ जाएगा। Force, pressure is directly proportional to the force, no doubt. Force माने वेट। अगर माने किसी चीज़ को, जैसे आप एक आदमी खड़ा है तो उसका ज़मीन पे pressure कितना पड़ेगा, एक पाँव पे ज़्यादा पड़ेगा कि दोनों पाँव पे जब खड़ा होगा तब ज़्यादा पड़ेगा? तो फोर्स तो उतना ही है दोनों, लेकिन जब वो एक पाँव पे खड़ा हुआ तो एरिया क्या हो गया, आधा हो गया, इसलिए pressure डबल हो गया। मैडम से उस अंकल नाराज़ क्यों हुए, यहाँ देखिए जरा ध्यान से। मैडम ने पिया था पेंसिल हील वाली सैंडल, और दूसरे जो अंकल जी वहाँ उनके बगल में थे उनका था वेट 120 किलो, भारी भरकम थे, लेकिन शूज़ कैसे पहनते हैं, फ्लैटेड वाला, फ्लैट। और मैडम का वेट मान लो 45 केजी, स्लिम एंड ट्रिम। तो pressure क्या हुआ, जैसे इनका पाँव उनके पाँव के ऊपर पड़ा सैंडल, तो एरिया बहुत कम होने की वजह से क्या हुआ, pressure बहुत ज़्यादा बढ़ गया, एंड ही वॉट हर्ट, चीख निकल गई। जबकि 120 किलो वाले अंकल जी का पाँव भी उनके पाँव में पड़ा था, लेकिन उनको पता ही नहीं लगा। क्यों नहीं पता लगा? क्योंकि 120 अपॉन, यहाँ पर इसको मैं अगर मान लो 5 मान लूँ तो मैडम के हिसाब से कितना हो गया, 24 का हिसाब हो गया। जबकि अंकल जी का 120, सॉरी अभी सॉरी वह पाँच, पाँच नहीं, यहाँ 120 के हिसाब से अंकल जी का था, अ, 40 कर देते हैं, इसका तो कई गुना है, पाँच आठ गुना होगा, तो ये कितना हो गया, केवल 3 पड़ा। अब मैडम का कॉन्सेप्ट देखते हैं, मैडम का जैसे pressure कितना पड़ा वो देख लेते हैं उसी चीज़ को। मैडम को हमने कहा 40 के जी कर दो, 45 दो, 45 डिवाइडेड बाई 5, तो ये कितना हुआ 9। तो यानी क्या हुआ, इससे तीन टाइम्स, थ्री, तीन गुना pressure पड़ा, तो नेचुरली हर्ट तो होना ही होना था। ये जबकि हमने छोटी सी कैलकुलेशन ईजी वाला लिया है, असर तो इसका एरिया तो बहुत ही कम है इससे, पर मैंने तो फिर भी जो है केवल 1/8 ही लिया, तब भी इतना pressure बना। तो मैडम इसीलिए वो नाराज़ थे। तो इसलिए ध्यान रखें, जब आप पेंसिल वेल पहने तो अगल बगल जरूर देखें, किसी को हर्ट ना कर जाएं आप। Thank you.